जब भी हम polity यानी कि राज्य व्यवस्था की पढ़ाई कर रहे होते हैं तो उस वक्त संवैधानिक और वैधानिक दो ऐसे शब्द हैं जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमेशा कंफ्यूज करते रहते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि संवैधानिक जिसे इंग्लिश में constitutional कहा जाता है और वैधानिक जिसे इंग्लिश में legal कहा जाता है, इन दोनों के बीच में अंतर क्या होता है। तो दोस्तों, संवैधानिक वो होता है जो कि संविधान के विभिन्न प्रावधानों में लिखा गया है, यानी कि जो संविधान में है वो संवैधानिक है। जबकि वहीं बात करें वैधानिक की, तो वैधानिक में जो होता है वो संसद या फिर राज्य के विधानमंडलों द्वारा कानून बना करके जो चीज़ें लाई जाती हैं या जो बनाया जाता है वो वैधानिक कहलाता है। जैसे कि दोस्तों, बहुत सारी जो अधिकार हैं वो संविधान में दिए गए हैं, उन्हें संविधान में लिखा गया है, तो वो चीज़ें जो हैं वो संवैधानिक अधिकार हैं, ठीक है, उसे हम constitutional राइट कहते हैं। वहीं दोस्तों, बहुत सारे जो अधिकार हैं वो संसद के द्वारा या फिर राज्य के विधानमंडलों के द्वारा कानून ला करके लोगों को दिए गए हैं, तो वो जो होते हैं वो वैधानिक अधिकार होते हैं, यानी कि इसे legal राइट कहा जाता है। तो अगर हम छोटे शब्दों में समझें तो वो सारी चीज़ें जो कि संविधान में लिखी गई हैं वो सभी संवैधानिक हैं, जैसे कि संवैधानिक अधिकार, संवैधानिक पद, संवैधानिक शक्तियाँ, ठीक है। वहीं दोस्तों, जो संसद के द्वारा या फिर राज्य के विधानमंडल के द्वारा जिन चीज़ों को बनाया गया है, जिसको लाया गया है, वो वैधानिक कहलाते हैं, जैसे कि वैधानिक अधिकार, वैधानिक पद, वैधानिक संस्था, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में मुख्य अंतर यही था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबा वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज़ के बारे में, हमारे चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारे वीडियोज़ को हर जगह शेयर कीजिए ताकि सब तक ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँचती रहें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।